नमस्कार दोस्तों, New Zealand tourist visa, visitor visa, fund management. आज हम बात करेंगे कि फंड फंड्स को हमने कैसे मैनेज करना है। चाहे आपने फाइल लगा दी है, चाहे आपने फाइल लगानी है, ये वीडियो सबके लिए बेस्ट रहने वाली है। अगर आपने फाइल लगानी है तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिए, मैं सारी बात बताऊंगा कि फंड्स को कैसे मैनेज करना है, कैसे फंड्स हमने दिखाने हैं, ठीक है, किस तरीके से हमने फंडिंग करनी है अपनी फाइल में, ठीक है। देखो जी, मैं जगसीर शर्मा फ्रॉम Puneet Immigration आपका स्वागत करता हूँ। देखो, फंड मैनेजमेंट में क्या होता है, अगर आप सोलो ट्रैवलर हो, ठीक है, तो आपने कम से कम सेवन टू एट लाख अपने अकाउंट में फंड जो है वो शो करने हैं। अगर आप फैमिली के साथ जा रहे हो, सपोज थ्री बंदे जा रहे हो आप, ठीक है, थ्री पर्सन आप जा रहे हो, तो आपने फोर्टीन से फिफ्टीन लाख अपने अकाउंट में शो करना ही करना है। क्यों, इसके पीछे वजह है। देखो, एक लाख की टिकट जाने की हो जाती है, एक लाख की टिकट आने की हो जाती है, दो लाख दो लाख होटल का हो जाए हो जाता है, एक लाख डेढ़ लाख आपका हो जाता है जो आपने शॉपिंग वगैरह करनी है, पाँच से छः लाख का आपका टूर पड़ता है, ठीक है। इसलिए अगर आप आपके पास छः लाख अपने अकाउंट में है या सात लाख अकाउंट में है तो आप इस चीज़ को मैनेज कर सकते हो। अगर चार पाँच लाख आप, आप आपके अकाउंट में है और आप यही पैसे आप खर्चने के लिए आइटनरी में बता रहे हो, तो आपका जो होगा, जो वीज़ा रिफ्यूज़ होने की चांस बढ़ जाते हैं, क्योंकि वीज़ा ऑफिसर सोचेगा कि यार इस बंदे के पास इतने फंड्स हैं और ये पैसे क्या सारे खर्च देगा। तो इन चीज़ों का थोड़ा ध्यान रखना है। I T R कैसे भरनी है, देखो सपोज करो आपने फैमिली में चार बंदे हैं, आपने एनुअल इनकम दिखाई अपनी I T R में एक बंदे की पाँच लाख और आपने एक ही I T R attach की, एक ही I T R attach की, आपने पाँच लाख अपनी इनकम दिखाई और पाँच लाख आपका खर्चा आपने शो किया कि मेरा खर्चा आ जाएगा। तो वीजा ऑफिसर सोचेगा कि पाँच लाख इसकी एनुअल इनकम है, क्या ये दस दिन के टूर में ये सारे पैसे खर्च देगा। सो आपने क्या करना है, अपनी सारी फैमिली के जो I T Rs हैं वो साथ में अटैच करने हैं, ठीक है जी। एक और इम्पोर्टेंट बात आपने ध्यान में रखना है कि जो आप फंड्स शो कर रहे हो, ठीक है, वो पुराने हो, थोड़े से चार पाँच महीने पुराने हो, मीन आपकी जो फाइनेंस लेवल है वो बढ़ता आ रहा हो पीछे से। अगर पुराने हो ये फंड्स तो आपको ये बेनिफिट रहने वाला है, ठीक है जी। I T R आपने पूरा ध्यान ध्यान से भरनी है। अगर आप एक बंदा ट्रैवल कर रहे हो, ठीक है, एक बंदा आप, आप, आप एक एक पर्सन ट्रैवल कर रहा है तो पाँच से छः लाख ये बहुत ही कम फंड्स हैं। आपको सात आठ नौ लाख आपको शो करने पड़ेंगे आप अगर आप सिंगल ट्रैवल कर रहे हो। अगर आप फैमिली के साथ कर रहे हो, तीन बंदे ट्रैवल कर रहे हो, तो फिफ्टीन से अबव चाहिए। जी हाँ, फिफ्टीन से अबव चाहिए, चाहे वो लिक्विड में हो चाहे वो एफ डी के रूप में हो। बट हाँ, एक बात और है कि अगर आप सारी फैमिली चार पांच बंदे ट्रैवल कर रहे हो तो ट्वेंटी लाख से अबव आपके फंड्स होने चाहिए, क्योंकि इतने फंड्स से ही आप मैनेज कर पाओगे और जितनी आपकी कॉस्ट आ रही है, आप आइटिनरी में बता रहे हो, आप अपने कवर लेटर में बता रहे हो कि मैंने इतने, मेरे पास फंड्स हैं और मेरा इतना खर्चा आ रहा है, और जितना आपका खर्चा आ रहा है आपके फंड्स should be उससे डबल होने चाहिए। ठीक है, अगर डबल होंगे तो वीज़ा ऑफिसर समझेगा कि इसके पास डबल पैसे हैं और हाफ अगर इसमें अगर ये खर्च देगा तो इसकी फाइनेंशियल कंडीशन पे कोई असर नहीं आएगा। तो ये चीज़ें आपने ध्यान रखनी है। और भी कोई क्वेरी क्वेरी हो अगर आपके फंड्स को लेकर या फिर किसी भी चीज़ को लेकर, न्यूजीलैंड टूरिस्ट या विजिटर वीज़ा को लेकर, आप मेरे से किसी भी बात वक्त कांटेक्ट कर सकते हो। नीचे नंबर डिस्प्ले हो रहे होंगे आपसे। कोई इन्फॉर्मेशन आपने लेनी हो, कोई क्वेरी आपकी हो, आप किसी भी टाइम मेरे से बात कर सकते हो। इवन संडे को भी आप मेरे से बात कर सकते हो। ठीक है जी, नमस्कार।